और विश्व भर में फैले भग्वान बुद्ध के अन्युयाईयों को बुद्ध पुर्णिमा के बैसाक उत्सव के बहुत बहुत शुब कामना है यह मेरा सवबाग है कि मुझे पहले भी इस पवित्र दीन पर आप से मिलने आप सभी से आशिर्वार लेने का अउसर मिलता रहा है 2015 और 2018 में दिल्ली में और साल 2017 में कोलंबो में मुझे इस कारकम से जूडने का आपके बीच आने का मोका मिला था हाँ इस बार परिस्थित्या ही कुछ और है इसलिए आमने सामने आकर के आप से मुलाकात नहीं हो पा रही है साथियों भगवान बुद्ध का वचन है मनो पुब्बम गमा धम्मा मनो सेट्टा मनो मया यानि धम्म मन से ही होता है मन ही प्रधान है सारी प्रभुतियों का अगवा है इसलिए आपका और मेरा मन का जो जुडाव है उसके कारण सो शरीर उपस्तिती की कभी उतनी आप समारो इसके इस आयोजन के लिए अंतर राष्ट्रिय बाउद्द संग प्रसंशा के पात्र है आपके इस अभिनव प्रयास के कारण ही इस आयोजन में विश्व भर के लाखो अन्युआई एक दूसरे के साथ जूट रहे हैं लुंबिनी बोध गया सारनाथ और कुशी नगर के अलावा सी लंका के स्री अनुराधा पूर सुप और वास्टुवा मंदिर में हो रहे समारों को इस तरह एकी करण कितनी अधूत कलपना है कितना सुन्द द्रश्य है हर जगव हो रहे पूजा कारिकमों का ओनलाइन प्रसारन होना अपने आप में अधूत अनुभव है आपने इस समारों को कोरोना बैश्विक महामारी से मुकाबला कर रहे पूरी दुनिया के हेल्थ वर्कर्स और दूसरे सेवा करिमियों के लिए प्रार्थना सब्ता के रुप में मनाने का संकल्प लिया है करुना से भरी आपकी इस पहल के लिए मैं आपकी सरहना करता हूँ मुझे पूरा विश्वास है कि ऐसे ही संगठित प्रयासों से हम मानवता को इस मुश्किल चुनवती से भार निकाल पाएंगे लोगों की परेशानियों को कम कर पाएंगे साथियों प्रतेग जीवन की मुश्किल को दूर करने के संदेश और संकल्प ने भारत की सभ्यता को संस्कृती को हमेशा दिशा दिखाई है बगवान बुद्ध ने भारत की संस्कृती और इस महान परंपरा को बहुत सम्रुद्ध किया है वो अपना दीपक स्वयम बने और अपनी जीवन यात्रा में दूसरों के जीवन को भी प्रकासित करते रहे और इसलिए बुद्ध किसी एक परिस्तिती तक सिमित नहीं है किसी एक प्रसंग तक सिमित नहीं है सिदार्थ के जन्म सिदार्थ के गवतम होने से पहले और उसके बाद इतनी शताब्दियों में समय का चक्र अनेक स्थितियों परिस्तितियों को समेटते हुए निरंतर चल रहा है समय बडला स्थिती बडली समाज की व्यवस्ताएं बडली लेकिन भगवान बुद्ध का संदेश हमारे जीवन में निरंतर प्रभामान रहा है ये सिर्फ इसलिए संबव हो पाया है क्योंकि बुद्ध सिर्फ एक नाम नहीं है बलकि एक पवित्र विचार भी है एक ऐसा विचार जो प्रत्तेक मानव के रुदह में धड़कता है मानवता का मारदर्शन करता है बुद्ध त्याग और तपस्या की सीमा है बुद्ध सेवा और समर्पन का परिया है बुद्ध मजबूत इच्छा सक्ति से सामाजिक परिवर्तन की पराकाश्टा है बुद्ध वो है जो स्वयम को तपाकर, स्वयम को खपाकर, खुद को निचावर करके पूरी दुनिया में आनंद फैलाने के लिए समर्पीत है और हम सभी का सौभागे देखिए इस समय हम अपने आसपास ऐसे अनेकों लोगों को देख रहे हैं जो दूसरों की सेवा के लिए किसी मरीज के इलाज के लिए किसी गरीब को भोजन कराने के लिए किसी अस्पताल में सफाई के लिए किसी सड़क पर कानून व्यवस्ता बनाए रखने के लिए चोबी सो घंटे चोबी सो घंटे काम कर रहे हैं भारत में भारत के बार ऐसा प्रतेग व्यक्ति विश्व के हर कोने में ऐसा प्रतेग व्यक्ति अभिनंदन का पात्र है नमन का पात्र है साथियों ऐसे समय में जब दुनिया में उथल पूथल है कई बार दुख निराशा हतासा का भाव बहुत ज़्यादा दिता है तब भगवान बुद्ध की सीख और भी प्रासंगीक हो जाती है भगवान बुद्ध कहते थे कि मानव को निरंतर ये प्रयास करना चाहिए कि वो कठिन स्थित्यों पर विजय प्राप्त करे उनसे बाहर निकले ठक कर रुख जाना ये विकल्प नहीं हो सकता आज हम सब भी एक कठीन परिस्तिती से निकलने के लिए निरंतर जुटे हुए हैं साथ मिलकर काम कर रहे हैं भगवान बुद्ध के बताए चार सत्य यानि दया, करुणा, सुख दुख के प्रती समभाव और जो जैसा है उसको उसी रूप में स्विकार रहा है ये सत्य निरंतर भारत भूमी की प्रेना बने हुए है आज आप भी देख रहे हैं कि भारत निस्वार्थ भाव से बिना किसी भेत के अपने यहां भी और पुरे विश्व में कहीं भी संकट में घीरे व्यक्ति के साथ पूरी मजबूती से खड़ा है लाब भानी समर्थ असमर्थ से अलग हमारे लिए संकट की ये घड़ी सहायता करने की है जितना संबो हो मदद का हाथ आगे बढ़ाने की है यही कारण है कि विश्व के अनेग देशों ने भारत को इस मुश्किल समय में याद किया और भारत ने भी हर जरुरत मन तक पहुँचने में कोई कसर नहीं छोड़ी है भारत आज प्रतेग भारतवासी का जीवन बचाने के लिए हर संभव प्रयास्तो करी रहा है अपने वैश्विक दाइत्वों का भी उतनी ही गंबिरतां से पालन कर रहा है साथियों भगवान बुद्ध का एक एक भचन एक एक उपदेश मानवता की सेवा में भारत की प्रतिवद्धता को मजबूत करता है बुद्ध भारत के बोध और भारत के आत्मबोध दोनों का प्रतिव है इसी आत्मबोध के साथ भारत निरंतर पूरी मानवता के लिए पूरे विश्व के हित में काम कर रहा है और करता रहेगा भारत की प्रगति हमेशा विश्व की प्रगति में सहायक होगी साथियों हमारी सफ़ता के पैमाने और लक्ष दोनों समय के साथ बदलते रहते हैं लेकिन जो बात हमें हमेशा ध्यान रखनी है वो ये कि हमारा काम निरंतर सेवा भाव से ही होना चाहिए जब दूसरे के लिए करुणा हो समवेदना हो और सेवा का भाव हो तो ये भावनाय हमें इतना मजबूत कर देती हैं कि बड़ी से बड़ी चुनोती से आप पार पा सकते हैं सुपबुद्धम पभुजन्ति सदागोतम सावका यानि जो दिन रात हर समय मानोता की सेवा में जुटे रहते हैं वही बुद्ध के सच्चे अनुआई हैं यही भाव हमारे जीवन को प्रकाशमान करता रहे गतिमान करता रहे इसी कामना के साथ आप सभी का बहुत बहुत आभार इस मुश्किल परिस्तिते में आप अपना अपने परिवार का जिस भी देश में आप है वहां का ध्यान रखे अपनी रक्षा करें और यता संभव दूसरों की भी मदद करें सबका स्वास्त उत्तम रहे इसी मंगल कामना के साथ मैं मेरी बाणी को विराम देता हूं धन्यवाद सर्व मंगलम